जै हो जग में जले जहां भी नमन पनीत अनलको जिस नर्में विबसे हमारा नमन तीज को बलको किसी विरिंद पर लिखेवी पिन में पन नमस्य है फूल सुधी खोजते नहीं गुणों का आदि शक्ति का मोल उचनीच का भीद न माने वही स्रेष्ट ग्यानी है दयादर्म जिसमें हो सबसे वही पुझे प्राणी है शत्रिय वही भड़ी हो जिसमें निर्वहता की आग सबसे स्रेष्ट वही बढ़ामन है हो जिसमें तब त्याग तीजस्वी सम्मान खोजते नहीं गुत्र बतला के पाते हैं जग में प्रसस्ती अपना कर्तब दिखला के हीन मूल की ओर देख जग गलत का है या ठेक वीर खीच कर ही रहते हैं इतिहासों में लेग जिसके पिता सुरे थे माता कुंती सती कुमारे उसका पलना हुआ धार पर बहते हुए पिटारे सूत वंच में पला चखा भी नहीं जननी का क्षेर निकला करन तब भी सभी युव को में अदभुत वेर तंसे समरशोर मन से भावुक स्वभाव से दाने जाती गोत्र का नहीं शील का पारुष का भिमाने ग्यान ध्यान शास्त्रार्थ शास्त्र का कर सम्यक अभ्यास अपने गुण का किया कर्ण ने आपसम सुविकास अलग नगर के को लाहल से अलग पुड़ी पुरजन से कठिन साधना में उद्योगी लगा हुआ तनमन से नीज समाधी में निरत सदानेज करमता में चूर वन्ने कुसूम सा खिला करन जग की आखों से दूर नहीं फूलते कुसूमात राजाओं के उपवन में अमितवार खिलते हुए पूर से दूर कुझ्न कानन में समझते कौन रहस्य प्रकृती का बड़ा अनुखा हाल गुद्री में रहते चिंचिन कर बड़े कीमती लाल जलद पटल में छिपा किन्तू रवी कब तक रह सकता है यूग की अभेलना शुरमा कब तक सह सकता है पाकर समय एक दिना खिरुठी जवानी जाग फूट परिशब के समक्ष पौर उसके पहले आग रंग भूमे में अरजुन था जब समा अनुखा बांद है बड़ा वेड़ वेतर से सहसा कर्ण शरा संसाद है कहता हुआ तालियों से क्या रह गर्भ में फूल अरजुन तेरा श्यश अभिशन में होता है दोल तोने जो जो किया उसे मैं भी दिखला सकता हूँ चाहे तो कुछ नहीं कलाय भी सिखला सकता हूँ आख खोल कर देख कर्ण के हाथों का व्यपार फूले सस्ता श्यश प्राप्त कर उस नर को धिक्कार इस परकार कह लगा दिखाने कर्ण कलाय रं की सभास्त बद रह गई गई रयाक टंगी जन जन की मंत्र मुगत्सा मौंच तुर्दिक जन जन का पड़ावार गुंज रही थी मात्र कर्ण की दोना की टंकार फिड़ा कर्णत्यों साधू साधू कै उठे सकल नर नारी राजवंश की नेताओ पर पड़ी पदाती भारी द्रोन भेशम अरजुन सब फिके सब हो रहे उदास एक स्यूदन बढ़ा बोलते हुए बीर शाबबाश द्वंद यूद के लिए पार्थ को फिर उसने ललकारा अरजुन को चुप़ी रहने का गुरू ने किया इशारा किरपाचर ने कहा सुनो है वीर युवकन जान भरतवंस अवतंस पांडू की अरजुन है संतान शत्रिय है ये राजपुत्र है योही नहीं लड़ेगा जिस्तिस से हाता पाई में कैसे कूद पड़ेगा अरजुन से लर ना हो तो मत गहो सभा में माओ नाम धाम कुछ कहो बताओ कि तुम जाती हो क्मान जाती हायरी जाती कर्ण का हिर्दय शोब से डोला कुपित सुरे की और देख वो वीर क्रोध से बोला जाती जाती रखते जिनके पुझी केवल पाषण मैं क्या जानू जाती जाती यह है मेरे भोजदां ऊपर सिर्पर कनक छतर भी तरकाले के काले शर्माते हैं नहीं जगत में जाती पूछने वाले सुत्र-पुत्र हूं मैं लेकिन थे पितापार्थ के कौन साहसो तो कहो गलानी से रह जाओ मतमौन मस्तकूचा के जाती का नाम लिये चलते हो पर अधर्म मैशोसन के बल पे सुख में पलते हो अधम जाती हो के थर-थर कापते तुम्हाडे प्रान छल से मांग लिये करते हो अंगूठे का दान पूछो मेरी जाती शक्ती हो तो मेरे भूजवल से रवी समान दिपित ललाट से और कबच गुंडल से पढ़ो उसे जो जलक रहा है मुझे में तेज प्रकाश मेरे रोम रोम में अंकित है मेरा हितिहास अर्जुन वड़ावीर शत्रिया है तो आगे हुए आवे शत्रिया का तेजरा मुझे को भी तो दिखला वे अभी छेन इस राजपूद्र के कर से तेर कमान अपनी महाजाती की दुंगा वै तुमको पहचान किरपाच्यारे ने कहा वृथा तुम कुरूद हुए जाते हो साधारन सिवा तुसे भी समझ नहीं पाते हो राजपूत्र से लड़े भी ना होता हो अगर अखाज अरजित करना तुम्हें चाहिए पहले कोई राज